दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। आज हम बात करेंगे चार स्टॉक के बारे में और मुझे लगता है कि देखिए, अगर हम आप ये इस विषय पर चर्चा करें कि जो एक साल पुराना किसी कंपनी का रेट था आज वो मिले, अगर बढ़िया कंपनी रही है तो मुझे नहीं लगता कि शायद उस प्राइस पे मिले। लेकिन हमें कुछ ऐसी कंपनियां हैं जो अभी हाल ही में गिरावट हुई थी, जो करेक्शन आया था, काफ़ी ज़्यादा गिर चुकी थी। कुछ कंपनियों ने बाउंस बैक किया, कुछ कंपनियां अभी भी वहीं पे खड़ी हैं, कुछ स्मॉल कैप की कंपनियां जिन्हें बहुत तेज़ से गिरावट आ गई थी। तो मेरा ऐसा मानना है कि अगर हम अलग-अलग सेक्टर की कंपनियों को फोकस करें जिनके फंडामेंटल्स अच्छे हैं, जिनके फ्यूचर में ग्रोथ होगी, और अभी जो भारतवर्ष है उसमें अभी ग्रोथ होना बाकी है, तो मेरे विचार से आने वाले तीन साल, पाँच साल, सात साल, दस साल इस लक्ष्य को लेके आप चल रहे हैं तो आपको जो है, आपको भारत की ग्रोथ स्टोरी में पार्टिसिपेट करने का अवसर प्राप्त होगा और आने वाले समय में अच्छा खासा पैसा बनेगा, ये बात तय है। बट धैर्यपूर्वक आपको अनवरत निवेश करना है बजाय एक साथ डालने के। पहला स्टॉक हमने चुना वी गार्ड। वी गार्ड एक कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स, अगर देखें किस प्रकार के प्रोडक्ट्स हैं, एक नज़र डाल ही लेते हैं। वोल्टेज स्टेबलाइजर बनाती है, इन्वर्टर्स हो गया, ट्यूब हो गया, सोलर पावर सिस्टम हो गया, बैटरीज हो गया। इसी का जो है अगर आप देखें इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेके या अगर लोग अपने सौर ऊर्जा को लेके फोकस हैं तो इन कंपनियों को फ़ायदा मिलने वाला है। Electrical solar heat pump, water heaters हो गया, वायर्स एंड केबल्स में भी है, फैंस भी है, यानी कि ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो घर घर में इस्तेमाल होते हैं, चाहे कोई भी इंडस्ट्री हो, चाहे कोई भी कॉरपोरेट घराना हो। किचन अप्लायंसेस में आ जाते हैं, पंप्स हो गए, डोमेस्टिक स्विच गियर्स हो गए, मॉडुलर स्विचेस हो गए, एयर कूलर्स हो गए, वाटर प्यूरीफायर हो गए और भी सारे प्रोडक्ट्स हैं। चित्र में भी आप देख ही सकते हैं। वी गार्ड का अगर हम स्टॉक प्राइस देखते हैं, दो सौ छब्बीस रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है और ध्यान दीजिएगा कि अभी अपने साल के लो के करीब है। अगर देखें दो सौ बारह का लो और दो सौ पचासी का हाई, तो हाई बनाने के पश्चात इतने लो पे करेक्ट होके ये यहाँ पे गिर चुका है। अगर देखें एक साल के चार्ट में जाते हैं तो कितना वोलेटाइल रहा, कितनी ज़्यादा ऊपर नीचे ये हुआ। वर्तमान समय अगर इसकी market कैप देखते हैं तो एक स्मॉल कैप कंपनी है नौ हज़ार सात सौ अड़सठ करोड़ की, एक रुपये की फेस वैल्यू के साथ और दो हज़ार आठ की लिस्टेड कंपनी है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो अगर देखते हैं बयालीस का है, अर्निंग पर शेयर पाँच रुपये पैंतीस पैसे, प्राइस टू बुक रेशियो है सेवन पॉइंट सेवन नाइन का और डिलीवरी साठ परसेंट के आसपास है और डिविडेंड भी पे करता है zero point five three percent dividend yield निकल के आ रहा है। लेकिन रिटर्न वाइज इतनी ज़्यादा गिरावट हो चुकी है कि जो भी रिटर्न्स थे खत्म हो गए हैं। एक साल में आपको फिक्स डिपॉजिट वाले रिटर्न मिल रहे हैं और जिन्होंने छः महीने पहले निवेश किया उनको करीब साढ़े बारह परसेंट के आसपास का नुकसान हो रहा है। तो जिनको ये लगता है कि इस कंपनी के प्रोडक्ट्स या इनका फ्यूचर अच्छा हो सकता है तो ज़रूर इसको कंसीडर करें, अपने जो है नज़र में रखें।
दूसरा जो स्टॉक है H L E Glascoat Limited is a leading manufacturer of process equipment for the chemical and pharmaceutical industries. अब मुझे याद है कि जब भी मैं इस स्टॉक पे वीडियो बनाता हूँ या पहले जब भी बनाया हूँ, ये स्टॉक ऐसा है कि अनवरत अगर देखें साल डेढ़ साल में इतना तेज़ी से भागा है, इतनी ज़्यादा इनके प्रोडक्ट की डिमांड हुई है वर्ल्ड वाइड कि कभी भी सेम प्राइस पे नहीं मिला। अभी हम आगे चल के प्राइस वगैरह देखेंगे। We are market leader in filtration and drying equipment and are a leading manufacturer of glass lined equipment globally. We manufacture a wide range of chemical processing equipment in an equally wide range of materials for some of the most demanding applications. मतलब जो भी फार्मास्यूटिकल्स या केमिकल के रिएक्टर्स या फिर जो भी उनके प्रयोगशालाओं में इस्तेमाल होते हैं उसके लिए इक्विपमेंट्स ये बना के देते हैं दुनिया भर के जो है कारोबारियों को। प्रोडक्ट्स अगर हाईलाइट्स आप अगर देखेंगे, जैसा चित्र में देख सकते हैं, फिल्ट्रेशन एंड ड्राइंग इक्विपमेंट हो गया, ग्लास लाइन इक्विपमेंट हो गया, एक्सोटिक मेटल इक्विपमेंट हो गया, सीजीएमपी फार्मा मॉडल्स हो गया। रिसेंटली अभी इसमें एक खबर भी थी कि ये जो कंपनी है H L E Glascoat completes acquisition of 100% stake of Theletek G M B H, जो कि जिसका इन्होंने 100% अधिग्रहण कर लिया है ताकि अपने कारोबार को और ज़्यादा जो है फैलाया जा सके। HLE Glass has announced that it has successfully completed the transaction to acquire the global business of Theletek GmbH along with its wholly owned subsidiary Theletek INC USA after receiving all necessary regulatory approvals. तो ये इस कंपनी के लिए भी सुखद सूचना है। इसका जो प्राइस चल रहा है 6576, मानते हैं कि एक रिटेल निवेशक के लिए एक बड़ी धनराशि है। एक साल पहले ठीक 1755 का था और अभी साढ़े सात हजार पार होने के बाद अभी वापसी इसमें गिरावट हुई थी और अभी फिलहाल पैंसठ सौ पे चल रहा है और मुझे लगता है कि ये अनवरत जाने वाला, ये रुकने वाला नहीं है। अभी भी देखिए स्मॉल कैप की कंपनी 8,989 करोड़ की इसकी market कैप है। एक वर्ष में रिटर्न देखते हैं 250% के आसपास के ज़बरदस्त रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। छः महीने पहले के रिटर्न देखते हैं, जिन्होंने निवेश किया होगा उनको भी 86% के रिटर्न मिल रहे हैं। हालांकि अगर देखें तो काफ़ी वैल्यूएशन वाइज एक्सपेंसिव है और एएसएम लिस्ट में भी है, क्योंकि इतनी ज़्यादा इसमें जो है तेज़ी देखी गई एक साल में, तो कहीं ना कहीं रेगुलेटरी को लगता है कि कुछ ना कुछ मैनिपुलेशन हो रहा हो, लेकिन ऐसा नहीं है। बाज़ार इसलिए इस स्टॉक को वैल्यू दे रहा है क्योंकि अच्छे खासी कमाई है इसकी, साल दर साल अच्छी ग्रोथ है, अच्छे प्रोडक्ट्स हैं, इस वजह से इसको जो है बाज़ार तवज्जो दे रहा है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो 145 का, अर्निंग पर शेयर पैंतालीस रुपये देखिए चौंतीस पैसे निकल के आ रहा है, एक शेयर में इसकी कमाई है। प्राइस टू बुक है 41.52, हालांकि बहुत ज़्यादा अगर देखें पीबी रेशियो पी रेशियो के हिसाब से तो ज़्यादा है। और डिलीवरेबल देखिए 40% यानी 50% के आसपास और मामूली से डिविडेंड भी पे करता है, जो कि यील्ड है 0.06% वर्तमान स्टॉक प्राइस के हिसाब से। 10 की फेस वैल्यू वाला है। भविष्य में कभी मैनेजमेंट को लगा कि भाई रिटेल और भी पार्टिसिपेट करे तो स्प्लिट भी हो सकता है। तीसरी कंपनी है यहाँ पे हिंदुस्तान फूड्स लिमिटेड, जो हमने चुना है। देखिए इसका जो काम काज है, जो एफएमसीजी की टॉप की बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड हो गया, बाटा हो गया, इन सब के लिए जो है कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग करता है। फूड एंड बेवरेजेस के सेगमेंट में beauty and personal care, leather, sports, footwear and accessories, home care, health and wellness, pest control, इस तरीके की ये प्रोडक्ट्स बनाता है। ठेके का एक तरीके से काम होता है। हिंदुस्तान फूड्स का जो स्टॉक प्राइस है तेईस सौ बारह रुपये है। अभी इसमें अच्छी खासी गिरावट आई थी, इस गिरावट में देखिए काफ़ी नीचे मिल रहा था। तो इसमें ऐसे स्मॉल कैप कंपनियों में भयानक गिरावट भी आती है, इस चीज़ का भी ख्याल रखें। अगर आपने कहीं लेके बैठे हुए और गिरावट हो रही है तो आप पेशेंस बनाए रखें। देखिए वर्तमान प्राइस तेईस सौ बारह और अपने हाई के आसपास पहुंचने वाला है। पच्चीस सौ अठहत्तर का जो है हाई बनाया था और साल का लो फोर्टीन सेवनटीन का। एक वर्ष में रिटर्न जो आज की डेट में दिखाई दे रहे हैं फिफ्टी थ्री परसेंट से ज़्यादा के। छः महीने पहले जिन्होंने निवेश किया उनको भी करीब साढ़े पंद्रह परसेंट के आसपास के रिटर्न है। चार हज़ार नौ सौ दो करोड़ की market कैप है, दस की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो 113 का, अर्निंग पर शेयर बीस रुपये सत्ताईस पैसे, price to book ratio twenty times है और डिलीवरेबल करीब अड़तालीस उनचास पचास फिफ्टी परसेंट के आसपास मान सकते हैं। डिविडेंड अभी नहीं पे करता, क्योंकि ऐसी कंपनियां जो ग्रोथ कर रही हैं, जो भी मुनाफा आता है अपने ग्रोथ में लगाती हैं, इसलिए आपको अगर आप लंबी अवधि में देखेंगे तो हिंदुस्तान फूड्स एक मल्टीबैगर स्टॉक है, बहुत अच्छे रिटर्न बना के दिए हैं और यहाँ पे जो आपका प्राइस अप्रिसिएशन है वो होता ही रहता है क्योंकि वैल्यूएशन इसको अच्छी खासी मिल रही है। हालांकि देखा जाए तो उतना प्रॉफिट मार्जिन कमाल का नहीं है क्योंकि टर्नओवर तो काफ़ी अच्छा है, बट चूंकि कॉस्ट भी लगता है, आप कोई भी चीज़ बना रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट बेस पे तो आपको रॉ मटेरियल में ख़र्चा करना पड़ेगा, क्योंकि होगा क्या कि मान लीजिए कुछ रॉ मटेरियल्स के प्राइस ऊपर नीचे होते हैं, लेकिन आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है उसी पे आप चलने वाले हैं तो वो आपको ही वहन करना पड़ेगा। निर्भर करता है कि कंपनियों के साथ किस प्रकार का एग्रीमेंट होता है। अगला जो स्टॉक हमने चुना आरती सर्फेक्टेंट्स, इसके चुनने के पीछे कारण ये है कि काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है। आरती सर्फेक्टेंट्स एक आरती ग्रुप से डिमर्ज होकर स्टॉक, इसकी अलग से लिस्टिंग हुई थी जब market क्रैश हुई थी उसके पश्चात। और यदि देखें आ, कैसे कामकाज करता है आरती सर्फेक्टेंट्स, अगर देखते हैं baby care, oral care, hair care, home care, industrial applications, skin and personal care, इन सब के लिए जो है अनेक प्रकार के केमिकल्स तैयार करता है। तो बढ़िया प्रोडक्ट्स हैं। अभी जो है फ़िलहाल ये छोटी कंपनी है क्योंकि अभी हाल ही में इस डिमर्ज हुई है, लेकिन जो स्टॉक प्राइस चल रहा है दस सौ बावन का, अब देखिए अट्ठारह सौ सत्तासी का हाई बनाते हुए दस सौ बावन पे ट्रेड हो रहा है, यानी कि कितना ज़्यादा गिर चुका है और अभी अपने लो के आसपास ट्रेड कर रहा है। जो रिटर्न थे सारे ख़त्म हो गए। एक, एक साल में सिर्फ फिक्स डिपॉजिट वाले रिटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। जिन्होंने छः महीने पहले निवेश किया उनको भी चौबीस पच्चीस परसेंट का नुकसान हो रहा है।
देखिए सात सौ अट्ठानवे करोड़ की जो इसकी market कैप है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो है पचास का, अर्निंग पर शेयर है बीस रुपये सत्तासी पैसे, प्राइस टू बुक रेशियो है फाइव पॉइंट एट एट और डिलीवरेबल बासठ परसेंट के आसपास है, जो कि ज़बरदस्त है। डिविडेंड भी देखिए पे करना शुरू कर दिया है, zero point two eight percent dividend yield निकल के आ रहा है। वो इसलिए कि आरती ग्रुप को बिलोंग करती है, एक बढ़िया ग्रुप है, तो कहीं ना कहीं उसकी जो छत्र छाया में पल रही है तो डिविडेंड वगैरह पे करती रहेगी। और मुझे ऐसा लग रहा है कि हो सकता है कि जिस प्रकार सर्फेक्टेंट्स का मांग है जिस प्रकार से अलग अलग इंडस्ट्रीज़ में, तो उस हिसाब से इस ये फ्यूचर में एक multi-bagger साबित हो सकता है। लेकिन ऐसे स्टॉक आपको ध्यान रखना है कि कभी-कभी आपके निवेश के अगेंस्ट भी चले जाते हैं। जैसे किसी ने मान लीजिए सत्रह सौ पे लिया हुआ है, किसी ने अट्ठारह सौ पे लिया हुआ है, तो उनको तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। तो हमेशा इसलिए लंबी अवधि के लिए सोच के अच्छी कंपनियों का चुनाव करें और छोटा मोटा रिस्क अगर किसी बड़े ग्रुप की कंपनी है, वो उभर रही है, उसको अलग से डिमर्ज किया गया ताकि उस पर ज़्यादा फोकस किया जा सके, तो इन बातों का भी ख्याल रखना पड़ता है। तो ये आज हमने चार स्टॉक्स पे चर्चा की दोस्तों, और चार स्टॉक्स के नाम एक बार फिर मैं बता देता हूँ। वी गार्ड रहा आपका, एच एल ई ग्लास कोट रहा, और उसके पश्चात हिंदुस्तान फूड्स और आरती सर्फेक्टेंट्स। ये चार कंपनियों के बारे में हमने चर्चा की है। मुख्य मकसद था आप लोगों के समक्ष इन कंपनियों को लाना ताकि आपकी नज़र बनी रहे, चाहे छोटी हो, ये चारों स्मॉल कैप की कंपनियां हैं, निर्भर करता है स्टॉक प्राइस सबका अलग-अलग है, तो अपने रडार पर रखें, निगाह पे रखें और धीरे-धीरे जो भी आपको कंपनी पसंद हो अपने स्टडी के माध्यम से आप निवेश करते रहें लंबी अवधि के लिए। मुझे लगता है आने वाले समय में अच्छा पैसा बन सकता है चार से पाँच सालों में या दस सालों में। आपके विचारों का स्वागत रहेगा कमेंट बॉक्स में। Thank you so much.